स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फुल फॉर्म्स के बारे में। तो जब हम सिलेबस करते हैं, जब भी हम अपने टॉपिक्स को कवर करते हैं, तो वहाँ पर बहुत सारी हमें शॉर्ट टर्म्स देखने को मिलती हैं, फुल फॉर्म्स देखने को मिलती हैं। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अब देखिए, अगर सुपरिटेंडेंट आपको लिखना है तो बार बार आप उसको सुपरिटेंडेंट लिखने की बजाय उसको शॉर्ट टर्म में लिखते हैं एसपी। उसी तरह से बहुत सारी यहाँ पे फुल फॉर्म्स हैं हमारे पास जो हमें पता होनी चाहिए, क्योंकि जब भी हम सिलेबस कवर करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारी मदद मिलती है इनसे। और बार बार ये एग्जाम में भी पूछी जाती हैं, आपके mts और postman के एग्जाम में खासकर ये ज़रूर पूछी जाती है। और आपके PA SA के एग्जाम में आपकी IT modernisation वाली जो फुल फॉर्म्स हैं वो मोस्टली पूछी जाती हैं, लेकिन mts और postman में ये पूछी जाती हैं। और पीए में ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब सिलेबस करते हैं तो यहीं से आपको बहुत सारी बार बार फुल फॉर्म्स देखने को मिलेंगी, या फिर आपको छोटी टर्म्स दी होंगी, आपको उनकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। यहाँ पे लगभग हंड्रेड के करीब फुल फॉर्म्स आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं अल्फाबेटिकली ऑर्डर में हमने इनको लिखा हुआ है, तो उसी तरह से आपको पढ़ने में और भी आसानी हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे सबसे पहले एपीओ है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट हमने किया था, वहां पे हमने आर्मी पोस्ट ऑफिस किया था। लेकिन अब एग्जाम में अगर आपसे पूछा जाए कि how many APO are in India, तो आप क्या जवाब देंगे अगर आपको ये पता नहीं होगा कि इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म होती है आर्मी पोस्ट ऑफिस। उसके बाद APPU, Asian Pacific postal union, और ये बार बार पूछी जाती हैं, आप इनको बिल्कुल अच्छे से करेंगे। और दूसरी है उसके बाद ASPO, तो ये भी हमने पढ़ी है, ASP, ASPO, ठीक है। तो इसकी होती है हमारे पास ASPO की assistant superintendent of post office. उसके बाद ASRM, assistant superintendent of railway mail service, ठीक है। तो ये बार बार हम करेंगे, वॉल्यूम फाइव में हमने ASRM बार बार किया है, तो ये सारी आपको अच्छे से करनी है। उसके बाद AMPC हम बार बार करते हैं, automatic mail processing centre. Next BNPL, BNPL होता है हमारा बुक now पे लेटर, कि आप बुकिंग जो है अभी कर सकते हैं और उसके लिए जो भुगतान है आप वो बाद में कर सकते हैं। तो इनके लिए हमने पूरे टॉपिक्स भी किए हैं, लेकिन फुल फॉर्म हमें फिर भी पता होनी चाहिए। उसके बाद बीएमओ की बात करें, बल्क मेल ऑफिस, CBPO, अब CBPO भी आपका APO से ही जुड़ा हुआ है, ठीक है, आर्मी पोस्ट ऑफिस से ही जुड़ा हुआ है, इसको कहते हैं central waste post office. Next है हमारे पास CMO, corporate mail office. CPMG, ये वर्ड हम बार बार देखेंगे, CPMG, PMG, ठीक है। तो CPMG की फुल फॉर्म होती है चीफ पोस्ट मास्टर जनरल। उसके बाद COP, certificate of post. Next है हमारे पास CBU, central bagging unit. अगर आपको किसी भी फुल फॉर्म में लगे कि कुछ गलत बताया है या फिर कुछ में गलती आपको दिखाई देती है, जरूर उसके लिए आप कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट है हमारे पास CO, circle office.
CSD circle stamp depot. CRC आपका होता है कंप्यूटराइज्ड रजिस्ट्रेशन सेंटर और ये पूछा जाता है बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास डीबीओ, तो डीबीओ की फुल फॉर्म होती है आपके पास district bag office. DPS director postal service. CTMO computerised transit mail office. Next हमारे पास ईसीएस, ईसीएस की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस और पोस्ट ऑफिस में इस सर्विस का यूज आपको बड़े अच्छे से बताया है कि आपकी जो एमआईएस होती है वहां पे इसका यूज किया जाता है कि जहां पे आपकी बहुत सारी ट्रांजैक्शंस होती है, यानी कि सिंगल जो यूजर सोर्स से जाती हैं, बहुत सारे कस्टमर्स को वो भेजी जाती हैं। जैसे आपके आप इंटरेस्ट रेट है, ठीक है, बहुत सारे कस्टमर्स को भेजा जाता है, पोस्ट ऑफिस एक ही है, ठीक है, वो सिंगल यूजर हो जाएगा, बहुत सारे कस्टमर को वो भेजता है, तो ECS इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस का यूज वहां पे किया जाता है। EFT इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, उसके बाद EMO इलेक्ट्रॉनिक मनी ऑर्डर। उसके बाद हमारे पास ई पोस्ट की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक पोस्ट। ESMO, तो ESMO जो है इसकी दो फुल फॉर्म्स हैं यहाँ पे हमारे पास, एक्सटेंडेड सैटेलाइट मनी ऑर्डर और दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक सैटेलाइट मनी ऑर्डर। तो वॉल्यूम फाइव में हम देखेंगे, हमने ये वॉल्यूम फाइव में भी किया है कि ESMO जो होता है extended satellite money order, money order होता है, एक्सटेंशन काउंटर की तरह यहाँ पे काम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सटेंडेड सैटेलाइट मनी ऑर्डर हो जाएगा, साथ में इलेक्ट्रॉनिक सैटेलाइट मनी ऑर्डर। एग्जाम में दोनों में से आपको कोई भी दिखे तो इसका सही आंसर वही हो जाएगा। EMS express mail service. Next है हमारे पास EPP express parcel post. FPO, FPO की दो फुल फॉर्म्स है हमारे पास, फॉरेन पोस्ट ऑफिस और फील्ड पोस्ट ऑफिस। मोस्टली जो कॉमनली है आपकी फॉरेन पोस्ट ऑफिस, क्योंकि ये वॉल्यूम फाइव में बार बार आती है। उसके बाद FSPO foreign sub post office. Next है जीपीओ, तो जीपीओ मोस्ट इंपॉर्टेंट और इसकी डेफिनेशन जो है वो बार बार जरूर पूछी जाती है जीपीओ की, general post office. HPO head post office, SO sub office, ठीक है, बीओ ब्रांच ऑफिस, तो ये तो आपको पता ही होंगे। उसके बाद HSA, ठीक है, HSA head sorting assistant जो postman की तैयारी कर रहे हैं या पीए की, उन्होंने बार बार ये वर्ड देखा है, HSA हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट प्रधान छंटाई सहायक होता है। HRO हेड रिकॉर्ड ऑफिस, ठीक है। उसके बाद आपका ISP इंडियन सिक्योरिटी प्रेस जो नासिक में है। उसके बाद आपका IRM, ठीक है, IRM की फुल फॉर्म होती है इंस्पेक्टर रेलवे मेल सर्विस, ठीक है। ASP आपका assistant superintendent of post office, SRM superintendent of railway mail service, IRM inspector railway mail service. उसके बाद IVP इंदिरा विकास पत्रा। उसके बाद ILC, ILC भी कॉमन वर्ड है और जो बार बार आपको देखने को मिलता है, इनलैंड लेटर कार्ड। उसके बाद IMO instant money order, IFSMO international financial system money order, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपका। KVP किसान विकास पत्र, KVU केंद्रीय वैगिंग यूनिट, MSY, तो ठीक है, ये कुछ एक आपके ऐसे वर्ड हैं जो कभी ना कभी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो MSY जैसे महिला समृद्धि योजना, SSA आपका जैसे होता है सुकन्या समृद्धि योजना, वैसे ही आपके पास MSY है महिला समृद्धि योजना।
उसके बाद एमओ की फुल फॉर्म है मनी ऑर्डर और ईएमओ की इलेक्ट्रॉनिक मनी ऑर्डर। एमडीजी मुख्य डाकघर। अब मुख्य डाकघर के बारे में एक चीज आपको बताता हूं कि एमडीजी जो है आपका एक एसओ का प्रकार है, ना कि एचओ का प्रकार है। नाम इसका चाहे मुख्य डाकघर है, लेकिन ये एसओ का ही एक टाइप है और इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है और गलती भी यहाँ पे बार बार करते हैं कि आपका एमडीजी जो है ये एचओ नहीं एसओ है। उसके बाद एमएमसी, एक आपके पास वर्ड आता है एमएमएस और दूसरा आता है आपके पास एमएमसी। तो एमएमसी जो होता है ये होता है मास मेलिंग सेंटर और एमएमएस जो होता है ये होता है मेल मोटर सर्विस। दोनों में फर्क ध्यान में रखना है, एक में लास्ट में सी है और दूसरे में एस है। नेक्स्ट है हमारे पास NSC, national saving scheme. NPO की बात करें, नाइट पोस्ट ऑफिस या फिर नोडल पोस्ट ऑफिस, दोनों में से आपकी इनमें से कोई भी हो सकती है, ठीक है। मोस्टली जो यूज होती है वो नाइट पोस्ट ऑफिस के लिए की जाती है। नेक्स्ट है पीआरएसएस, इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछी भी जाती है, पे रोल सेविंग स्कीम। पिन की बात करें तो ये भी कॉमन सी है, आपका पिन कोड जो होता है पोस्टल इंडेक्स नंबर जिसे कहा जाता है। पीओडी की बात करें प्रूफ ऑफ डिलीवरी। पीएलआई ये भी आपका कॉमन सा वर्ड है, postal life insurance. PSD postal store depot, CSD circle stamp depot, दोनों में ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका PTC postal training centre. Next आपका पीएसओ प्रेस सोर्टिंग ऑफिस या फिर packet sorting office. PMG CPMG chief post master general और पीएमजी है आपका पोस्ट मास्टर जनरल। पीसीओ की बात करें पब्लिक कॉल ऑफिस, तो ये पोस्ट ऑफिस का नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है, आपको इसको भी ध्यान में रखेंगे। पीपीएफ पब्लिक प्रोविडेंट फंड। उसके बाद R A K N P A most important, अगर बात करें यहाँ पे फुल फॉर्म्स की, R A K N P A most important है ये, Rafi Ahmed Kidwai national postal academy, और कहाँ पे है ये भी आपको ध्यान में रखना है। आरएमएस की बात करें रेलवे मेल सर्विस, तो ये मोस्टली आपका वर्ड यूज होता है और बार बार आपको देखने को मिलता है रेलवे मेल सर्विस। उसके बाद है R O record office. R L आपका बोला जाता है रजिस्टर्ड लेटर को। अब यहाँ पे एक और आती है मोस्ट इंपॉर्टेंट आरएलओ। अब जो आपका आरएलओ होता है यहाँ पे बार बार एग्जामिनर जो है कंफ्यूज करता है रिटर्न लेटर ऑफिस लिख के, लेकिन यहाँ पे आरएलओ जो है इसकी फुल फॉर्म आपको बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखनी है, रिटर्न लेटर ऑफिस है ना कि रिटर्न लेटर ऑफिस है, तो बिल्कुल इसको आप अच्छे से ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है आरपीबी रजिस्टर्ड पोस्ट बैग। उसके बाद एक आरएनपी भी आप इसमें ऐड कर लीजिए, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर को कहा जाता है आरएनपी। उसके बाद आपका RPLI rural postal life insurance, SAL surface airlift mail, SBCO saving bank control organisation, ये भी इंपॉर्टेंट है आपकी। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास एसएसए, तो यहाँ पे इसको कन्या समृद्धि अकाउंट भी बोला जाता है, ठीक है, एसएसए। या फिर दूसरा है हमारे पास सब्सिडारी सोर्टिंग असिस्टेंट। अब देखिए जो एसएसए का है उसको एसएसवाई भी कहा जाता है, सुकन्या समृद्धि योजना, लेकिन एसएसए का यहाँ पे मतलब क्या है, सब्सिडारी सोर्टिंग असिस्टेंट, या फिर इसको सुकन्या समृद्धि अकाउंट भी कहा जाता है।
S P A speed post article, ठीक है, आर एल, आर एल को रजिस्टर्ड लेटर कहा जाता है और स्पीड पोस्ट आर्टिकल को एस पी ए कहा जाता है। और एस पी ओ की बात करें, सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट ऑफिस इसको कहा जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास S D I sub divisional inspector, S R O sub record office या फिर सब रिकॉर्ड ऑफिसर, ठीक है, इसको कुछ भी कहा जा सकता है। S S P O senior superintendent of post office, बार बार ये वर्ड्स आपको देखने को मिलते हैं, S S P O, S P, ठीक है, इंस्पेक्टर पोस्ट I P, ठीक है, तो एस एस पी ओ की फुल फॉर्म हो जाएगी senior superintendent of post office. S S R M की senior superintendent of railway mail service, S S O sorting sub office, T M O transit mail office important है, टी एम ओ टी एस ओ ये वाले इंपॉर्टेंट है, आपके वॉल्यूम फाइव से रिलेटेड है। टी एम ओ की फुल फॉर्म होती है आपकी ट्रांजिट मेल ऑफिस, टी एस ओ की होती है टाउन सब ऑफिस, और टाउन सब ऑफिस इतना इंपॉर्टेंट है, लगभग हर एक क्वेश्चन पेपर में आपको ये देखने को मिलेगा, इसकी डेफिनेशन आपका टाउन सब ऑफिस क्या होता है। नेक्स्ट है UPU universal postal union, VPL value payable letter, और वीपीपी की बात करें वैल्यू पेएबल पोस्ट या फिर पार्सल कुछ भी इसको कहा जा सकता है। वी सेट इंपॉर्टेंट ये आपका very small aperture terminal volume five से रिलेटेड ये आपकी फुल फॉर्म है। उसके बाद आईपीपीवी ये भी आपकी कॉमन सी है, बार बार आप पढ़ते हैं या फिर बोलते हैं ये word India post payment bank. Next है सीईपीटी, R A K N P A और आपकी सी ई पी टी दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और ये है कहाँ पे दोनों जगह ये आपको अच्छे से मालूम होना चाहिए। तो सी ई पी टी की बात करें centre for excellence in postal technology, इसके स्पेलिंग्स जरूर ध्यान में रखने हैं, कंफ्यूज आपको कहाँ पे किया जाता है, सेंटर फॉर एक्सीलेंट बोला गया होगा, ठीक है, ध्यान में रखना है, एक्सीलेंस है, ठीक है, तो ये बिल्कुल आपको अच्छे से ध्यान में इसके स्पेलिंग्स भी देखने हैं। उसके बाद H V M O high value money order, DPS की बात करें डायरेक्टर पोस्टल सर्विस ये हमारा हो गया है, एमपीसीएम मल्टीपर्पज काउंटिंग मशीन, उसके बाद टीएसओ टाउन सब ऑफिस ये हो गया, ये मैंने आपको बता दिया है, इसकी डेफिनेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। PA postal assistant, SA postal assistant या फिर एसए हो जाएगा आपका सॉर्टिंग असिस्टेंट, तो ये आप भी बनना चाहते हैं, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद Darpan most important, digital advancement of rural post office for a new India, important आपकी फुल फॉर्म है। उसके बाद H M S hybrid mail service, F M की बात करें तो फ्रैंकिंग मशीन, हम बार बार फ्रैंकिंग मशीन करते हैं तो उसके लिए शॉर्ट टर्म क्या है, एफ एम। नेक्स्ट है N E F T national electronic fund transfer, उसके बाद R T G S real time gross settlement, I M P S immediate payment service, ये वाली जो आपकी फुल फॉर्म्स है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपकी बिल्कुल बार बार एग्जाम में पूछी जाती हैं। टी ए ट्रैवलिंग अलाउंस पूछा तो नहीं जाता है लेकिन पता होना चाहिए आपका टी ए बिल क्या होता है, ठीक है, ट्रैवलिंग अलाउंस बिल। उसके बाद C B S core banking solution यहाँ पे होना था, ठीक है, सोल्यूशन तो कहीं इसमें दिख नहीं रहा लेकिन इसकी फुल फॉर्म क्या है, core banking solution.
CPC circle processing centre या फिर सेंट्रल प्रोसेसिंग सेंटर, दोनों में से कोई भी इसकी फुल फॉर्म हो सकती है। नेक्स्ट है आपका E C M S enterprises content management system. उसके बाद AEPS Aadhaar enable payment system important है आपकी। DCT direct cash transfer, AEBS, ठीक है, AEPS और AEBS में ध्यान रखना है, एक में आपका पेमेंट है, दूसरे में ब्रिज है, दोनों ही सेम है, Aadhaar enable bridge system. CTR cash transfer report, RICT rural information and communication technology, ठीक है, आपकी RICT device जो होती है उसकी फुल फॉर्म आपको ध्यान रखनी है, rural information and communication technology. किफ, तो जब भी कोई अकाउंट पोस्ट ऑफिस में नया खुलता है तो पहले कस्टमर की क्या बनाई जाती है, किफ आईडी बनाई जाती है। तो किफ की अब आपको ध्यान में रखना है, कस्टमर इंफॉर्मेशन फाइल पूरे इसकी फुल फॉर्म होती है। TRCA time related continuity allowance, ठीक है, उसके बाद MNOP mail network optimise project, AD advice of delivery या फिर एक्नॉलेजमेंट ड्यू भी इसको कहा जाता है। IBB interest on bearing balance important है आपकी। यूसीपी अनक्लासिफाइड पेमेंट और यूसीआर, आप मोस्टली ये वर्ड सुनते हैं, यूसीआर में पैसे डालने, ठीक है, अनक्लासिफाइड रिसिप्ट्स। PMA postman mobile application, कहाँ पे इसका यूज किया जाता है आपको बिल्कुल अच्छे से पता है, ठीक है। जब आर्टिकल्स को डिलीवर करना है, कौन से आर्टिकल को, जो अकाउंटेबल आर्टिकल्स होते हैं, registered article, speed post article, ठीक है, तो इन आर्टिकल्स को डिलीवर करने के लिए postman मोबाइल एप्लीकेशन का यूज किया जाता है। तो ये थी हमारे पास कुछ एक इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स। यहाँ पे आपका डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जाता है, क्वेश्चन नहीं अगर आपसे पूछा जाएगा तो आपको फिर भी ये पता होनी चाहिए, क्योंकि जब आप क्वेश्चंस करते हैं, आप पढ़ते हैं, ठीक है, अपना सिलेबस जब भी कवर करते हैं तो ये आपको फिर बार बार देखने को मिलती है। आपको एसपी देखने को मिलेगा, बार बार सुपरिटेंडेंट नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। AEPS अगर कहीं पे लिखा है तो आपको पता होना चाहिए आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम इसकी फुल फॉर्म होती है। तो इस तरह से आपके ये फुल फॉर्म्स हैं जो आपको अच्छे से कर लेनी है। बाकी अगर आप रेगुलर क्लासेस में जुड़ना चाहते हैं तो जरूर स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे हमें मैसेज करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। Thank you.